यंग Ayurveda डॉक्टर्स, मैं डॉक्टर वशिष्ठ आपके लिए एक नई श्रृंखला शुरू करने जा रहा हूं हमारी कंपनी Dr.Vasishth's AyuRemedies के द्वारा। और इस श्रृंखला या सीरीज़ का नाम हमने रखा है Ayurveda Made Easy। ये ख़ास तौर पर है ही आप लोगों के लिए, बी एम एस स्टूडेंट्स के लिए और पीजी स्कॉलर्स या पीएचडी स्कॉलर्स के लिए। लेकिन आज और इस श्रृंखला में हम डिस्कस क्या करेंगे, मौलिक विषय, बहुत ही फंडामेंटल टॉपिक्स, ऐसे टॉपिक्स जिनको समझना ज़रूरी होता है, जिनको समझे बिना Ayurveda समझ में नहीं आता है, लेकिन बहुत बार वो हमें चीज़ें समझ में नहीं आती हैं। और आज का जो टॉपिक है वो बहुत मौलिक और एकदम से इम्पॉर्टेंट है, और ये है कि what are vata pitta kapha, यानी वात पित्त और कफ क्या है, ये समझना ज़रूरी है। आप सोच सकते हैं कि क्या ऐसा भी है कि कुछ वात पित्त कफ के बारे में लोग पूरी तरह से नहीं जानते हैं। हमारा कहना है ये सही है, कई बार लोग नहीं समझ पाते हैं और इसी कारण से Ayurveda पूरी तरह से समझ में नहीं आता। आप लोग इसे समझने का कोशिश करिए, देखिए आपको मज़ा आने वाला है। पूरा वीडियो देखिएगा। और सबसे पहले हमें ये देखना है कि इन तीनों का, वात पित्त और कफ का एक एक फंडामेंटल फंक्शन है, वो आपको समझ में आना चाहिए। वात का जो एक फंडामेंटल एक्टिविटी या फंक्शन शरीर में है वो है गति। गति का मतलब क्या होता है? गति का मतलब होता है मूवमेंट। अगर आपसे कोई पूछे कि वायु का या वात का एक सबसे बड़ा फंक्शन कौन सा है, तो आपको समझना है, बोलना है मूवमेंट या गति। इसी तरह से पित्त का एक फंक्शन है, प्राइमरी फंक्शन, और वो है पक्ति। पक्ति का मतलब होता है ट्रांसफॉर्मेशन, बदलना। जो बॉडी में अंदर प्रवेश करता है उसको ट्रांसफॉर्म करके दूसरा रूप दे देना, बॉडी के अनुरूप बना देना, असिमिलेट कर देना, ये काम है, या पचाना। और कफ का काम है शक्ति, यानी बॉडी का डिफेंस। तो गति, पक्ति और शक्ति, ये तीन है। लेकिन अब आप कभी ऐसा कल्पना करते होंगे कि ये वात पित्त कफ क्या चीज़ है, क्या ये कल्पनाएं हैं, काल्पनिक कोई चीज़ें हैं या सचमुच हैं, क्या ये द्रव्य रूप हैं या शक्ति रूप हैं? बहुत कुछ प्रश्न होते हैं। आपको ये समझना चाहिए कि ये जो कुछ है ये कोई कल्पना नहीं है, ये बिल्कुल सच्चाई है।
हाँ, इनको हम पूरी तरह से जब अप्लाई नहीं कर पाते हैं तब हमें कंफ्यूजन होता है कि ये है क्या। तो हमें इस बात को समझना है कि बॉडी किससे बनी होती है? सेल से। सेल से बहुत सारे सेल्स जब इकट्ठे होते हैं तो टिश्यू बनता है, बहुत सारे टिश्यूज इकट्ठे होते हैं तो ऑर्गन बनता है, और बहुत सारे ऑर्गन्स जब मिलते हैं तो सिस्टम बनता है, और बहुत सारे सिस्टम्स मिलते हैं तो बॉडी, फिजिकल बॉडी बनती है। ये हो गई एनाटॉमी, फाइन। लेकिन अब हमें देखना है कि ये जो वात पित्त कफ हैं, क्या ये ये होते कहाँ पे हैं, और अगर ये होते हैं तो किस रूप में होते हैं, ये आपको समझने की कोशिश करनी है। ओके, सबसे पहले हम बॉडी पे चलते हैं। बॉडी में, फिजिकल बॉडी में, फिजिकल बॉडी में जितनी मूवमेंट होती है, ये सारी की सारी मूवमेंट जो है ये वायु के कारण होती है। तो मैं अगर अपने हाथ हिला रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ, या मेरी बॉडी के अंदर जो जो फिजिकल एक्टिविटीज़ चल रही हैं, whatever circulation, digestion, excretion, thinking, respiration, whatever, वो सारे के सारी एक्टिविटीज़, मूवमेंट की एक्टिविटीज़ वात के कारण हो रही हैं। इसलिए फिजिकल बॉडी में वात है, इस बात को आप समझ लीजिए। उसी तरह से यानी फिजिकल बॉडी में मूवमेंट हो रही है और इसलिए ये बताता है कि फिजिकल बॉडी में वात है। ओके, अब इसके बाद फिजिकल बॉडी में ट्रांसफॉर्मेशन भी हो रहा है। बहुत सारी चीज़ें हैं बदलती जाती हैं। हम आहार किसी फॉर्म में लेते हैं, वो बदलता बदलता किसी और फॉर्म में चला जाता है, ट्रांसफॉर्मेशन होता है। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन जो है ये पूरी बॉडी में हो रहा है, तो ये पित्त भी है पूरी बॉडी के अंदर, और फिज, पूरी फिजिकल बॉडी जो है ये हमारी अपने आप को सुरक्षित भी रख सकती है, रखती है, तभी हम जीवित रहते हैं। यानी डिफेंस भी इस पूरी बॉडी में होता है, उसका मतलब यहाँ कफ भी है, शक्ति भी है। तो इससे एक बात तो क्लियर हो गई कि पूरी बॉडी के अंदर वात पित्त कफ है। और फिर ऐसा बहुत कुछ अलग-अलग आचार्यों ने ओवर सिंप्लीफाई करने के लिए, अति सरल बनाने के लिए, ताकि Ayurveda के छात्रों को समझ में आ जाए, ऐसे बता दिया कि बॉडी का जो ऊपर का पार्ट है इसमें कफ बहुत होता है, मध्य में पित्त होता है और नीचे जो है वो वायु होता है। ये सिर्फ समझने की बात है, वरना ऐसा नहीं, पूरी बॉडी में, पूरी बॉडी में बराबर वात पित्त कफ हैं। ये बात आपको प्रैक्टिकली पूरी तरह से समझनी है। आपको ये नहीं समझना है कि यहाँ वात ज़्यादा है, यहाँ पित्त है, कफ है, क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। ओके, अब आप मुझे पूछ सकते हैं कि अगर फिजिकल बॉडी में हर जगह ये तीनों हैं तो किस फॉर्म में है, ताकि आपको समझ में तो आए। तो मोटे तौर पे अभी देखिए ये विषय लंबा है, हम बहुत सारे वीडियोस इसके ऊपर बाद में बनाएंगे, लेकिन आज ग्रॉसली आप यूँ समझ लीजिए कि वात के जो फंक्शंस हैं, ये पूरी बॉडी में जो सिस्टम करता है उसका नाम है न्यूरो एंडोक्राइन सिस्टम। तो जब पूरी बॉडी की बात आएगी, बात समझ लीजिएगा, पूरी बॉडी में वात को रिप्रेजेंट करने वाला कौन सा सिस्टम है, जब ये बात आएगी तो आपको एकदम से समझना है कि न्यूरो एंडोक्राइन सिस्टम यानी नर्वस सिस्टम और हार्मोन्स, ये दोनों का काम मूवमेंट होता है, कंट्रोल होता है, और इसलिए ये पूरी बॉडी का वात है। मैं पूरी बॉडी की बात क्यों कर रहा हूँ ये समझाता हूँ बाद में। अब पित्त, जो पूरी बॉडी के अंदर जो पित्त है, यानी ये एक्टिविटीज जो ट्रांसफॉर्मेशन की चलती हैं, ये एंजाइम सिस्टम है। आप बोल देंगे कि ऐसा तो कोई सिस्टम ही नहीं होता। भाई इसी को डिजेशन कहते हैं या डाइजेशन, इसी को मेटाबॉलिज्म कहते हैं। ये बेसिकली डाइजेशन और मेटाबॉलिज्म चलता किसके ऊपर है? एंजाइम्स के ऊपर चलता है। तो हम ऐसा मान सकते हैं कि पूरी बॉडी के जो एंजाइम्स हैं वो बनाते हैं पित्त। मैं आपको बार-बार कह रहा हूँ कि ये ओवर सिंप्लीफिकेशन है। और इसके बाद अगर बॉडी में कफ है तो डिफेंस हो रहा है, तो ये कैसे पता चलेगा, उसके लिए बॉडी में कौन सा सिस्टम है? तो वो हमारे बॉडी में सिस्टम है इम्यून सिस्टम या इम्यूनिटी, और ये बॉडी को डिफेंड करता है, इसलिए इसे हम समझ सकते हैं कफ। अब जब मोटे तौर पर ग्रॉसली वात पित्त कफ की बात आएगी तो आपको समझ लेना है कि वात का जिक्र आते ही आपको समझ लेना है नर्वस सिस्टम और हार्मोनल सिस्टम या हार्मोन्स या एंडोक्राइन ग्लैंड्स। पित्त का नाम आते ही एंजाइम सिस्टम, कफ का नाम आते ही इम्यून सिस्टम, ग्रॉसली हमने समझ लिया। लेकिन अब हम आते हैं बॉडी के बाद आगे, तो जब हम सिस्टम्स में जाते हैं वहां भी मूवमेंट होती है, ट्रांसफॉर्मेशन होती है, वहां भी डिफेंस है, यानी सिस्टम्स की लेवल पे भी वात पित्त कफ हैं। ये बात आपको समझना है, एक बहुत इंपॉर्टेंट है। जब उस सिस्टम में अगर बहुत सारे ऑर्गन्स हैं तो उन हर एक ऑर्गन में वा मूवमेंट होती है, ट्रांसफॉर्मेशन होती है, डिफेंस होता है, यानी वात पित्त कफ एक एक ऑर्गन में भी है, और वो ऑर्गन बना है अलग-अलग टिश्यूज से, तो उनमें भी मूवमेंट होती है, ट्रांसफॉर्मेशन होती है और डिफेंस होता है हर एक टिश्यू का, तो वहाँ भी वात पित्त कफ हैं टिश्यूज लेवल पे भी। और हर एक टिश्यू बना होता है सेल्स से, तो वहाँ सेल के अंदर भी मूवमेंट होती है, उसके अंदर भी ट्रांसफॉर्मेशन होती है, उसके अंदर भी डिफेंस होता है। यानी एक सेल के अंदर भी वात पित्त कफ होता है, ये आपको समझना पड़ेगा। यानी जो बॉडी का जो बेसिक यूनिट है वो सेल है, उसके अंदर न्यूक्लियस है, इस सेल के इस सेल के अंदर, और ये बाहर साइटोप्लाज्म है, इस सेल के अंदर जो मूवमेंट चल रही है और बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, वो मूवमेंट बताता है कि इसके अंदर वात है। और इसके अंदर जितनी ट्रांसफॉर्मेशन चल रही है, ट्रांसफॉर्मेशन मैं बार बार कह रहा हूँ, उसका मतलब होता है जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ चल रही हैं वो पित्त के कारण हो रही है। और इसी सेल को के अंदर जो अपने आप को सुरक्षित रखने की यानी डिफेंड करने की जो इसके अंदर क्षमता है, डिफेंस है, वो कफ के कारण है। ये मोटे तौर पर समझना है। तो बॉडी से लेकर सिस्टम, ऑर्गन, टिश्यू, सेल्स, सब जगह गति, पक्ति और शक्ति है, सब जगह मूवमेंट हो रही है, ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है और डिफेंस हो रहा है। इसीलिए ये वात पित्त कफ पूरी बॉडी में, पूरे पूरी बॉडी में, पूरे सिस्टम्स में, ऑर्गन्स में, टिश्यूज़ में और सेल्स में है। ये प्रैक्टिकली आज हमने ग्रॉसली देखा है, आप इसको इतना ही समझ लीजिए। आने वाले वीडियोस में हम इनको एक एक करके जब समझेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा समझ में आएगा। फिर हम देखेंगे कि वात पित्त कफ की दृष्टि का क्या मतलब होता है, रोग कैसे पैदा होते हैं। आज बस इतना ही। आप आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइए। अपने इसको बार बार देखिए, अपने दूसरे क्लासमेट्स को, फ्रेंड्स को भी बताइए, बैचमेट्स को, ताकि सबको इसका बेनिफिट मिले। ये वीडियो देखने के लिए ढेर सारा धन्यवाद। नमस्कार, अपना ध्यान रखिए।
वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा अपने विचार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और वह भविष्य में ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारा channel like, share and subscribe करें। धन्यवाद।